सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव और हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। देश में इस तरह अगर बात करें तो तमाम तरह के मुद्दे ज्वलंत हैं और तमाम तरह के मुद्दों पर राजनीति हो रही है। कहीं ज्ञानवापी मुद्दे की सुनवाई हो रही है तो कहीं नुपुर शर्मा वाले मामले पर बयानबाजी हो रही है। कहीं एक फिल्म आ रही है काली, उसमें जिस तरह से हिंदू देवी का अपमान किया गया है उस पर भी राजनीति गर्म है, एफआईआर हो रही है और लगातार बयानबाजी का दौर जारी है और कार्रवाई की मांग चल रही है। तो दूसरी तरफ महाराष्ट्र में शिंदे सरकार बनी है, उसका मामला भी गर्म है और लगातार वहाँ पर भी राजनीतिक सरगर्मियाँ बनी हुई हैं। तो कहीं एक बात और इस समय चर्चा में आ गई है, वो चर्चा ये है कि भारतीय जनता पार्टी के जो केंद्रीय मंत्रिमंडल है वहाँ के दो मंत्री आर सी पी सिंह और मुख्तार अब्बास नकवी, दोनों ने केंद्रीय मंत्रिमंडल से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने आज अपना इस्तीफा भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा को सौंप दिया है और माना जा रहा है कि मुख्तार अब्बास नकवी और आरसीपी सिंह को बड़ी जिम्मेदारी यहां पर दी जा सकती है। अब सबसे बड़ी बात यहां पर यह है कि मुख्तार अब्बास नकवी है कौन, बड़ा नाम और बीजेपी के प्रमुख मुस्लिम चेहरों में एक मुख्तार अब्बास नकवी है। अगर मुख्तार अब्बास नकवी की बात करें तो ये कोई पुराना नाम नहीं है और नया नाम भी नहीं है। पुराना इसलिए नहीं कहेंगे कि बहुत समय पहले नहीं जुड़े हुए थे और नया इसलिए नहीं कहेंगे क्योंकि आज के समय में अगर हम बात करें तो बीजेपी मंत्रिमंडल में दो लोग ऐसे रहे जिनका माना जाता है कि बीजेपी के प्रमुख मुस्लिम चेहरे रहे हैं और जब भी कोई बड़ी बात रही है खासतौर से अल्पसंख्यक समुदाय को लेके इन्होंने वो सारी बात संभाली है। मुख्तार अब्बास नकवी और दूसरे शाहनवाज हुसैन, दो लोग रहे। इन दोनों मंत्रियों का जो राज्यसभा सदस्य का कार्यकाल था वो गुरुवार को खत्म हो रहा है और ये भी उम्मीद मानी जा रही है कि इन दोनों को बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है, जिसमें एक थे आपके अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री यानी मुख्तार अब्बास नकवी और दूसरे थे आरसीपी सिंह जो कि स्टील मंत्री थे। और जो आरसीपी सिंह है वो जनता दल यूनाइटेड कोटे से मंत्री थे और इन दोनों का कार्यकाल फिलहाल राज्यसभा का जो कार्यकाल था वो खत्म होने वाला। वो बिहार से राज्यसभा सदस्य थे और मुख्तार अब्बास नकवी 2016 में झारखंड से राज्यसभा सदस्य बनाए गए थे। हालांकि उससे पहले 2006 से 2010 तक वो उत्तर प्रदेश से राज्यसभा सदस्य रहे हैं। तो अगर हम मुख्तार अब्बास नकवी की बात करें तो बड़ा नाम, बड़ा नाम इसलिए बोलूँगा क्योंकि मुख्तार अब्बास नकवी वो आदमी है जिन्होंने बीजेपी के जो अल्पसंख्यक विभाग है, मंत्रालय है, उसको बखूबी संभाला। एक जो बात कही जाती थी कि बीजेपी में मुस्लिम समाज की कोई भूमिका नहीं है, मुस्लिम समाज को कोई तवज्जो नहीं दी जाती है, तो दो नाम शाहनवाज हुसैन और मुख्तार अब्बास नकवी अपने नाम से, अपने काम से ये सिद्ध करते रहे कि मुख्तार अब्बास नकवी को अगर बीजेपी ने सम्मान दिया है तो निश्चित रूप से बीजेपी मुस्लिम वर्ग को सम्मान देती है। उसके प्रत्यक्ष उदाहरण दो लोग हैं, चाहे शाहनवाज हुसैन की बात करें या मुख्तार अब्बास नकवी की बात करें। अगर हम इनकी बात करें तो 15 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ सत्तावन में इलाहाबाद में उनका जन्म हुआ। उसके बाद इन्होंने इलाहाबाद विश्वविद्यालय से अपनी शिक्षा दीक्षा खत्म की, पूरी की। और उसके बाद जो शिक्षा दीक्षा इनकी जो रही है, जो उनकी पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री रही है, इन्होंने मास कम्युनिकेशन में पूरी की। उसके बाद छात्र राजनीति में सक्रिय रहे और 1975 में आपातकाल के दौरान भी मुख्तार अब्बास नकवी केवल 17 साल की उम्र में जेल गए। बड़ी उपलब्धि। उपलब्धि इसलिए बोलूँगा क्योंकि आपातकाल के समय में जो भी नेता ने संघर्ष किया है उसका नाम पूरे भारतीय राजनीति में गुंजायमान रहा है। उसके बाद 1980 में मुख्तार अब्बास नकवी ने लोकसभा से निर्दलीय रूप से चुनाव लड़ा, हालांकि उनको इसमें हार का सामना करना पड़ा। उसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ तिरानवे में भी उन्होंने मऊ की सदर विधानसभा सीट से चुनाव लड़ा और दोनों बार भी चुनाव हार गए, जीत नहीं मिली। उसके बाद उन्नीस सौ अंठानवे में उत्तर प्रदेश के रामपुर से उन्होंने लोकसभा चुनाव जीता और केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल हुए। वो भी केंद्रीय मंत्रिमंडल था, उस समय अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी और उसमें मुख्तार अब्बास नकवी को सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय का मंत्री बनाया गया था। मुख्तार अब्बास नकवी सन 2002 में, 2010 में, 2016 में राज्यसभा से चुने गए। 2002 और 2010 में उत्तर प्रदेश से और 2016 में झारखंड से। वो संसदीय कमेटी के सदस्य रहे और अगर उनकी शुरुआती जीवन की बात करें तो वो भाजयुमो के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भी रहे हैं उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ सत्तानवे, यानी लगभग लगभग छह साल। इसके अलावा वो राष्ट्रीय सचिव भी रहे हैं। इसके अलावा अगर उनकी बात करें तो राष्ट्रीय उपाध्यक्ष 2006 से बीजेपी बने हुए हैं। बड़ी जिम्मेदारी ली और बड़ी जिम्मेदारी के हिसाब से वो, वो बेहतर काम करते नजर आ रहे हैं। और साथ ही साथ ये कहा जा रहा है कि इस्तीफा की बजाय तो बजाय यहाँ पर उनका कार्यकाल भी समाप्त हो रहा था। दूसरी बात यह भी है कि अब मुख्तार अब्बास नकवी को बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है। ये जिम्मेदारी सूत्रों के मुताबिक किसी बड़े विभाग की हो सकती है, बड़े चुनाव की हो सकती है, क्योंकि अभी हम देख रहे हैं कि चुनाव आने वाले हैं और चुनाव आने वाले हैं देश के दो महत्वपूर्ण राज्य गुजरात, हिमाचल प्रदेश, और उम्मीद की जा सकती है कि नवंबर दिसंबर में हाल में ही जो इस तरह की चर्चा में आए जम्मू कश्मीर की चर्चा इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि अनुच्छेद 370 35 से हटा है, उसके बाद से जो कश्मीर है वो लगातार राजनीतिक सरगर्मियों बना हुआ है। पहले बना हुआ था तो आतंकवाद के चलते, वो अब बना हुआ है विकास के चलते, अनुच्छेद 370 के चलते, पैंतीस ए के चलते हटाया गया है जो। उसके बाद वहाँ पर कश्मीरी हिंदुओं का जिस तरह से पुनः उनको स्थापित करने का प्रयास किया जा रहा है, हालांकि उस बीच में कई कश्मीरी हिंदुओं की हत्या भी की गई, तो ज्वलंत है और उम्मीद की जा सकती है कि नवंबर दिसंबर में गुजरात, हिमाचल प्रदेश के साथ साथ कश्मीर में भी और लद्दाख में भी चुनाव हो सकते हैं। तो यहाँ पर मुख्तार अब्बास नकवी जो कि बड़े नाम रहे हैं और बीजेपी का अगर मुस्लिम चेहरा माना जाए तो मुख्तार अब्बास नकवी उनमें महत्वपूर्ण है। शाहनवाज हुसैन, उसके बाद मुख्तार नकवी। तो वो बीजेपी में तमाम तरह के मुस्लिम नेता हैं, पर अगर बड़े नामों की बात करें तो उनमें शाहनवाज हुसैन और मुख्तार अब्बास नकवी का दोनों का नाम सामने आता है। इसके अलावा मुख्तार अब्बास नकवी है क्या? मुख्तार अब्बास नकवी छात्र जीवन सक्रिय रहे, छात्र जीवन से उन्होंने राजनीति की, आपातकाल में मात्र सत्रह साल की उम्र में जेल गए। उसके बाद वो भाजपा से जुड़े, भाजपा में आप छह साल राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रहे, बड़े पद पर रहे। उसके बाद आप राष्ट्रीय सचिव बने, सचिव के पद पर रहे और 2006 से राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रहे। और इस समय अंतराल में उनके नाम कई उपलब्धियां रहीं। उन्नीस सौ अंठानवे में रामपुर से लोकसभा चुनाव जीते, संसद में पहुंचे और पहली बार संसद में पहुंचकर अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के मंत्री बने, केंद्रीय मंत्री बने। उसके बाद लगातार जब 2014 में मोदी सरकार आई थी तब उनको नजमा हेपतुल्ला के साथ साथ अल्पसंख्यक मामलों का राज्य मंत्री बनाया गया था। फिर 2016 में जब नजमा हेपतुल्ला ने इस्तीफा दिया उसके बाद उनको अल्पसंख्यक मामले का स्वतंत्र प्रभार दिया गया और तब से वो लगातार अल्पसंख्यक विभाग का कार्यभार संभालते रहे। उसके बाद जब 2019 में दोबारा नरेंद्र मोदी सरकार केंद्र में आई, भाजपा सरकार केंद्र में आई, तब उनको ऊपर फिर विश्वास जताते हुए दोबारा उनको अल्पसंख्यक और संसदीय कार्य राज्य मंत्री बनाया गया। बड़ा भरोसा, बड़ा विश्वास और बड़ा कर्तव्य और साथ साथ बड़ी प्रतिभा, क्योंकि जो भी पद उनको दिया गया वो लगातार वो निर्वाह करते रहे और समय समय पर जब भी अल्पसंख्यक मामलों की कोई बात हुई, बात पहुंचाने की बात हुई, समस्या बताने की बात हुई, किसी प्रचार की बात हुई, किसी समझौते की बात हुई, किसी व्यवस्था की बात हुई, हमेशा मुख्तार अब्बास नकवी ने अपनी जो भूमिका है वो पूरी तरह से अदा की।
आज उन्होंने इस्तीफा दिया। इस्तीफे के बाद अब माना जा सकता है कि उनको बड़ा पद क्या दिया जा सकता है। तो तमाम तरह के सूत्र इस समय चल रहे हैं। कहा जा रहा है कि मुख्तार अब्बास नकवी को उपराष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाया जा सकता है बीजेपी के द्वारा, तो कहीं चला जा रहा है कि उनको राज्यपाल भी बनाया जा सकता है, जहां पर राज्यपाल पद खाली होने वाला है। तो कहीं उम्मीद की जा रही है कि जो चुनाव आने वाले हैं उन चुनावों में मुख्तार अब्बास नकवी को बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है। अब जिम्मेदारी क्या मिलती है वो फिलहाल वक्त पर निर्भर है, पर चूंकि एक बात स्पष्ट है कि जब तक हम कोई भी काम करते हैं उसके बाद बेहतर करने की प्रयास रहते हैं, तो उस काम को करने का जो जज्बा होता है वो हमको आगे लेके जाता है। और जज्बा ऐसा होना चाहिए कि हम बेहतर से बेहतर काम कर पाएं। अगर हम बेहतर काम नहीं कर पाएंगे तो ये चीज़ें खराब हो जाएंगी। अगर हम बेहतर काम नहीं करेंगे तो ये चीज़ें खराब हो जाएंगी। अगर हमको आगे बढ़ना है, अगर हमको बेहतर प्रयास करने हैं, अगर हम चाहते हैं कि बेहतर ही से हर चीज़ काम हो, बेहतर से हर चीज़ प्रयास हो और बेहतर से हम बेहतर करते जाओ और उच्च पदों पर पहुँचे और उन कामों को अंजाम दें। अगर आप किसी पार्टी में अपनी सेवा देते हैं, बेहतर काम करते हैं, बेहतर पदों का निर्वाह करते हैं, जो भी आपको भूमिका सौंपी जाती है उस भूमिका का पूरी तरह से निर्वाह करते हैं, निश्चित रूप से पार्टी आप पर भरोसा करती है और पार्टी आपके लिए नया मुकाम सोच के रखती है। जो हमारा चर्चा का विषय है कि मुख्तार अब्बास नकवी का नया मुकाम क्या होगा, तो सूत्रों के अनुसार तमाम तरह के मुकामों पर यहाँ चर्चा हो रही है। हो सकता है भारतीय जनता पार्टी उन्हें उपराष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बना सकती है, हो सकता है उनको राज्यपाल बना सकती है, हो सकता है उनको जहां जहां राज्य होने, जहां जहां जिन जिन राज्यों में चुनाव होने हैं, गुजरात, हिमाचल प्रदेश और हो सकता है जम्मू कश्मीर, वहां पर उनको बड़ी जिम्मेदारी दे सकती है। तो यहाँ पर आने वाले समय में क्या भूमिका मिलेगी, कैसे काम होगा और इनको क्या जिम्मेदारी जा सकती है, वो भविष्य के गर्भ में छिपा हुआ है। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का शुरू से एजेंडा रहा है और शुरू से इनकी कोशिश रही है कि अलग सोच से वो काम करते हैं। जैसे कि अभी आपने देखा जो राष्ट्रपति चुनाव की बात चल रही थी, उम्मीदवारी की बात चल रही थी, तमाम तरह के चेहरे सामने थे, तमाम तरह के लोगों की बात हो रही थी, पर भारतीय जनता पार्टी ने एक अलग सोच रखते हुए आदिवासी वर्ग की महान महिला जो कि जो जिनका अभी तक का जो रहा है जीवन जिंदगी रही है, राजनीति रही है, वो दोषहीन रही है, कोई आरोप कोई प्रत्यारोप कुछ नहीं, और बेहतर काम करती नजर आई है द्रौपदी मुर्मू। और द्रौपदी मुर्मू पर भारतीय जनता पार्टी ने विश्वास दिखा कर ये बात साबित कर दी है कि हम जो प्रतिभा को कहीं से भी खोज के ला सकते हैं, जो प्रतिभाशाली है, जो बेहतर है, जो बेहतर काम कर रहा है और जिसकी जिंदगी देश को समर्पित है, जिसकी जिंदगी समाज को समर्पित है, निश्चित रूप से हम उसको बड़ी जिम्मेदारी दे सकते हैं। जैसा कि हुआ है झारखंड की पूर्व राज्यपाल, जिन्होंने झारखंड के राज्यपाल के रूप में अपने छह साल पूरे किए, महत्वपूर्ण विषयों पर काम किया और एक ऐसी छवि बनाई जिसका आज आदिवासी समाज में पहचान है। उसी पहचान के चलते उनको भारतीय जनता पार्टी द्वारा, गठबंधन द्वारा राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाया गया है। तो आने वाले समय में मुख्तार अब्बास नकवी को क्या ज़िम्मेदारी मिलती है, क्या पद मिलता है और उस पद को किस तरह वो भूमिका में निभा पाएँगे, ये वक्त बताया। पर एक बात साफ है कि मुख्तार अब्बास नकवी भारतीय जनता पार्टी के बड़े मुस्लिम चेहरों में एक रहे हैं और उनका पार्टी में अपना एक मुकाम है, अपनी एक जगह है, अपना एक स्थान है। तो निश्चित रूप से उनके इस्तीफे के बाद उनके लिए भारतीय जनता पार्टी के जो हाई आला कमान है, जो हाई कमान है, उसने कोई बड़ी ही जिम्मेदारी सोच रखी होगी, क्योंकि उनका कद, उनका क्षमता, उनका जो ज्ञान है वो बड़े पद के ही हिसाब से होना चाहिए। अब तक उन्होंने जो भी उनको पद दिया गया, जो भी उनको काम दिया गया, वो अब तक बेहतरी से अंजाम देते चले आ रहे हैं और आगे भी बेहतरी से अंजाम देंगे। तो आने वाले समय में मुख्तार अब्बास नकवी का क्या मुकाम होगा वक्त बताएगा। पर एक बात साफ है कि मुख्तार अब्बास नकवी जब भी किसी मुकाम पर पहुंचेंगे वो मुकाम की जिम्मेदारी बखूबी निगाह से नजर आएंगे। तो आज हमने चर्चा की और इस चर्चा के माध्यम से हम ये बात स्पष्ट करना चाहते हैं कि अगर आप बेहतर काम कर रहे हैं, अगर आप हमेशा से बेहतर करते चले आ रहे हैं, अगर आपने अपनी जिम्मेदारी बेहतर रूप से निभाई है, अपर अगर आपने समाज को अपना समय दिया है, अगर आपने समाज में बेहतर कोशिश की है, समाज को बेहतर राह दिखाई है, समाज के लिए बेहतर काम करते आ रहे हैं, तो निश्चित रूप से समाज भी आपके लिए एक बेहतर ऊर्जा का स्रोत बनेगा। और ऊर्जा का स्रोत बन, बनता है तो हाँ, तो उसके हिसाब से आप हमेशा से ही बेहतर काम करते नजर आएंगे। और यहाँ पर मुख्तार अब्बास नकवी की दूसरी पारी की उम्मीद देश का हर नौजवान सोचेगा, देश की जनता देखेगी कि हमारे नेता को अब भारतीय जनता पार्टी द्वारा कौन सी जिम्मेदारी दी जा सकती है। जो भी जिम्मेदारी मिलेगी उसका बखूबी पालन करेंगे, मेहनत से निभाएंगे और आने वाले समय में फिर दिखाएंगे कि मुख्तार अब्बास नकवी जो नाम है ये हमेशा से ही अपना कीर्तिमान बनाता आया है, मेहनत करता आया है और बीजेपी को आम जनता के बीच में पहुंचाने में इनकी बहुत भूमिका बहुत महत्वपूर्ण रही है। तो आज की चर्चा में इतना ही। मुझे जी नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।